दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में 12,460 shishak bharti स्कूल आवंटन और सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर के नवनियुक्त सचिव सर से मुलाकात की अपडेट के साथ साथ 12,460 shishak bharti मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट सुनवाई 3 अप्रैल को होगी या 3 मई को, इससे संबंधित आप सभी के डाउट को सॉर्ट आउट करेंगे। वहीं 69,000 shishak bharti में चयनित बीएड अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही, हाईकोर्ट का बड़ा फैसला निकलकर सामने आ रहा है। तो सभी खबरों को विस्तारपूर्वक वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। आप सभी से निवेदन है वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे 12,460 shishak bharti से जुड़ी हुई आज की बड़ी अपडेट के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं 12,460 shishak bharti मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई लगी हुई है। सुनवाई की तारीख ज्यों ज्यों नजदीक आ रही है त्यों त्यों सोशल मीडिया पर घमासान बढ़ता जा रहा है। कहीं पुरानी पोस्टों को वायरल किया जा रहा है और कहीं जो है पुरानी ऑडियोज को वायरल किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों आप सभी को बता दें इन सभी चीजों से कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है। हासिल अगर कुछ भी होने वाला है तो हम सभी को मिलकर के स्कूल आवंटन के लिए प्रयास किया जाए और सुप्रीम कोर्ट में मजबूत पैरवी विभाग की तरफ से की जाए, इसको लेकर के प्रयास किए जाने की जरूरत है। लेकिन ऐसा कुछ भी संयुक्त और संगठित रूप से दिखता नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि चयनित आप सभी को बता दें लगभग 15 टीमों में बटे हुए हैं और सभी का अपना अपना एजेंडा है जिसे वो आगे बढ़ा रहे हैं। और स्कूल आवंटन को लेकर के विभाग और अधिकारियों से मुलाकातों का जो क्रम लगातार जारी था वो कहीं ना कहीं इस वक्त बिल्कुल रुक सा गया है। लेकिन कुछ हमारे चयनित भाई बहन अभी भी सरकार और विभाग से मिलकर के स्कूल आवंटन को लेकर के सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से जो है वो आदेश निर्गत कराने के लिए प्रयासरत हैं। और आप सभी को बता दें नवनियुक्त सचिव सर से मुलाकात करने का प्रयास लगातार चयनित अभ्यर्थियों की तरफ से किया जा रहा था। पहले लखनऊ SCERT पर सचिव सर से मुलाकात करने का प्रयास किया गया, लेकिन सचिव सर प्रयागराज अपने कार्यालय में बैठते थे, इसलिए वहां पहुंचकर कुछ अभ्यर्थियों ने मुलाकात करने का प्रयत्न किया। लेकिन जिस दिन वहां अभ्यर्थी पहुंचे उस दिन वो लखनऊ आ गए थे SCERT meeting में। लेकिन आज जो है नवनियुक्त सचिव सर से मुलाकात हो चुकी है और सचिव सर से मुलाकात करके सुप्रीम कोर्ट सुनवाई और स्कूल आवंटन पर विस्तृत बात रखी गई है। क्या अपडेट उनकी तरफ से निकलकर सामने आ रही, उस पर नजर डालने से पहले आप सभी के बीच में एक और बड़ा जो है डाउट निकलकर सामने आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जो 12,460 shishak bharti का मामला लगा हुआ है उसकी सुनवाई 3 अप्रैल को होगी या 3 मई को होगी, क्योंकि दो केसेस की काज लिस्ट जो निकलकर सामने आ रही, दोनों केसेस की काज लिस्ट अलग अलग डेट की है। एक की आप सभी को बता दें सुनवाई डेट 3 अप्रैल से हो रही और एक की 3 मई। ऐसे में कहीं ना कहीं चयनितों में असमंजस की स्थिति है। तो आप सभी को इसी असमंजस से बाहर निकालेंगे और आपको सुनवाई से संबंधित जो डाउट है उसको दूर करते हैं। तो आप सभी लोग इस पर पहले नजर डाल लें, उसके बाद सचिव सर से मुलाकात की अपडेट भी डिस्कस की जाएगी। दोस्तों यहां पर आप सभी लोग देख सकते हैं ये एक याचिका है सुप्रीम कोर्ट में ही लगी हुई है, Akshay Kumar versus the state of Uttar Pradesh के नाम से, जिस पर सुनवाई आप सभी ने देखा कि 18 मार्च को justice J K Maheshwari and honourable mister justice Sanjay Karol sir की बेंच में हुई, जिसमें 12,460 शिक्षक भर्ती के मुद्दे को सुना जा रहा है। जिस बेंच में, उसी बेंच में इसकी भी सुनवाई लगी हुई है। वहीं आप सभी लोग देख सकते हैं कि इसका जो स्टेटस या स्टेज है, pending motion hearing fresh for admission civil cases के रूप में आईए अलाउड कर दी गई है, 2 आईए अलाउड की गई हैं। Listing along with case tag with SC number 28154/2023, notice order date 18/3/2024, यानी 18/3 यानी 18 मार्च को जो इस याचिका की सुनवाई हुई उसमें इसको जो है अर्चना राय वाली याचिका के साथ टैग कर दिया गया है। ये चीज आप समझिए। लेकिन यहां से जो डाउट आप सभी का निकलकर सामने आता है वो यहां से निकलकर सामने आता है, जहां पर इसकी जो है टेंटेटिव केस में भी लिस्टेड ऑन कैटेगरी में यहां पे जो बात की गई है, नेक्स्ट सुनवाई की जो डेट यहां पर शो हो रही है, ये आप सभी के बीच कहीं ना कहीं डाउट बना हुआ है इसको लेकर के। यहां पर इस याचिका की सुनवाई 3/5/2024 यानी 3 मई शो हो रहा है। ये सबसे बड़ा डाउट आप सभी के बीच क्रिएट कर रहा है। लेकिन आप सभी को जब इस याचिका की सुनवाई हुई थी तो हमने वीडियो के माध्यम से डिस्कस किया था कि इस याचिका को अर्चना राय की याचिका के साथ टैग कर दिया गया है, इसलिए जिस दिन अर्चना राय की याचिका पर सुनवाई होगी उस दिन इस याचिका को भी सुनवाई के लिए कोर्ट के सामने रखा जाएगा। तो आप सभी को बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। सुनवाई आप सभी की नियत समय पर यानी 3 अप्रैल को ही होगी और ये जो टेंटेटिव डेट दिखा रही अक्षय कुमार वाली याचिका में ये चेंज हो जाएगी और इसे भी 3 अप्रैल सुनवाई के लिए रखा जाएगा। कुल मिलाकर के आप सभी को परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि यह याचिका टैग हो चुकी है अर्चना राय की याचिका में और अर्चना राय की याचिका जो है उमेश चंद्र वाली याचिका के साथ कनेक्टेड है, इसलिए जिस दिन उस याचिका की सुनवाई होगी उस दिन इस अक्षय कुमार वाली याचिका की भी सुनवाई होगी। तो अब आप सभी लोग यहां पर देख सकते हैं कि उमेश चंद्र वाली जो याचिका है जिसका डायरी नंबर 14533 आप 2020 है और इसकी सुनवाई आप सभी लोग यहां पर देख सकते हैं कि 3 अप्रैल के लिए ही लगी हुई है और इसमें कोई भी परिवर्तन अभी यहां निकलकर नहीं आया है। तो कुल मिलाकर के बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उमेश चंद्र वाली याचिका जो है वो 12,460 शिक्षक भर्ती में लीडिंग याचिका है और जितनी भी याचिकाएं इस मुद्दे से संबंधित सुप्रीम कोर्ट में गई हैं या जाएंगी वो सभी इसके साथ टैग होती रहेंगी और जिस दिन इस याचिका की सुनवाई होगी उसी दिन अन्य सभी याचिकाओं को बंच के रूप में सुना जाएगा। तो 12,460 शिक्षक भर्ती में शामिल सभी भाई बहन आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, आपकी सुनवाई फिलहाल 3 अप्रैल को ही होने जा रही, इसमें कोई चेंजमेंट नहीं है। अक्षय कुमार वाली याचिका जो 3 मई से हो रहा है सुनवाई की अगली डेट, उसमें भी परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा और इस दिन की डेट उसमें भी शो होने लगेगी कुछ समय के बाद में। तो कुल मिलाकर के कोर्ट में सुनवाई को लेकर के परेशान होना नहीं है आप सभी को। 3 अप्रैल आप सभी की सुनवाई होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपका डाउट क्लियर हो गया होगा जो भी बनता है, क्योंकि लीडिंग याचिका जिस दिन सुनी जाएगी उसके साथ टैग और कनेक्टेड याचिकाओं को भी उसी दिन हियरिंग के लिए कोर्ट के सम्मुख रखा जाएगा। ये चीज आप सभी लोग समझ गए होंगे। अब बात करेंगे नवनियुक्त सचिव सर से स्कूल आवंटन और सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर के आज की मुलाकात की क्या अपडेट निकलकर सामने आ रही। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती मामले में सुप्रीम कोर्ट सुनवाई और सुप्रीम कोर्ट में पैरवी जो है वो सब कुछ बेसिक शिक्षा विभाग और उत्तर प्रदेश सरकार के हाथों में है और इसलिए सरकार और विभाग से कनेक्टेड रहना बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इसीलिए आप सभी लोग देख सकते हैं कि ये नवनियुक्त सचिव सर हैं और ये हमारे साथी हैं जो इनसे मुलाकात करके 12,460 शिक्षक भर्ती के मुद्दे को इनसे डिस्कस किया है। क्या अपडेट है उसको डिस्कस करेंगे। ये एक अपने ही साथी हैं जिन्होंने सचिव सर से मुलाकात कर उनका स्वागत किया है। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि नवागत बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव श्री सुरेंद्र कुमार त्रिपाठी जी को बधाई दिया, साथ में 12,460 सभी 5000 शिक्षक साथियों का प्रतिनिधित्व भी किया, यानी जो चयनित हैं उनके लिए बात की गई है। माननीय सचिव साहब ने पूर्ण आश्वासन दिया है कि आगामी 3 अप्रैल को माननीय सर्वोच्च न्यायालय में सरकार की तरफ से अपना पूर्ण पक्ष रखेंगे और मजबूती के साथ सुप्रीम कोर्ट के अंदर उतरेंगे पैरवी करने के लिए। और प्रयास विभाग और सरकार का यही रहेगा कि किसी भी तरीके से 5000 चयनित अभ्यर्थियों के स्कूल आवंटन को लेकर के सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन लेना। तो कुल मिलाकर के जो कई दिनों से लगातार प्रयास किया जा रहा था सचिव सर से मुलाकात का, वो प्रयास आज सफल हुआ और सचिव सर से मुलाकात हुई। 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों के स्कूल आवंटन और सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर के साथियों की तरफ से जो है विस्तृत चर्चा की गई और जिस पर उन्होंने पूरी तरीके से आश्वस्त किया है कि 3 अप्रैल जो सुनवाई होने जा रही है 12,460 शिक्षक भर्ती मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में, वहां हम सभी लोग मजबूती से उतर रहे हैं और डायरेक्शन लेने का हर संभव प्रयास करेंगे और भरोसा है कि सुप्रीम कोर्ट से हमें डायरेक्शन मिल करके ही रहेगा। तो दोस्तों, जिस तरीके से अभिषेक कुमार दुबे जी ने सचिव सर से मुलाकात की है और 12,460 शिक्षक भर्ती से संबंधित मामले को जो है उनके समक्ष रखा है और अवगत कराया है वास्तविक स्थितियों से, और जिस तरीके से सचिव सर ने हमको आश्वासन दिया है, यानी सभी चयनित भाई बहनों को आश्वासन दिया है, उस तरीके से चीजें पॉजिटिव लग रही हैं और सरकार का प्रयास है और विभाग की पूरी तैयारी है कि 3 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट से स्कूल आवंटन के लिए डायरेक्शन लिया जा सके। तो कुल मिलाकर के बेहतरीन प्रयास भाई साहब की तरफ से किया गया जो सफल भी हुआ है और अपनी बात जो नियुक्त सचिव सर तक पहुंचाने का प्रयास था वो सफल हुआ है और इसमें कहीं ना कहीं सफलता मिल चुकी है। तो दोस्तों, कुल मिलाकर के 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित सभी भाई बहनों के लिए आज की ये मुलाकात ही ये कहीं ना कहीं सकारात्मक है। जो चीजें हम लोगों को सचिव सर तक पहुंचानी थी वो पहुंच चुकी हैं। अब बेहतर होगा क्योंकि नवनियुक्त सचिव सर को सारी स्थितियों से अवगत करा दिया गया है। वहीं जो आपके पुराने सचिव थे, प्रमोट होकर के डीजी बने हैं, उनके संज्ञान में सारी बातें हैं और उनके अंडर ऑब्जर्वेशन ही भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ी है। तो दो अधिकारी अगर हमारी बातों को समझेंगे तो सुप्रीम कोर्ट में मजबूती से पक्ष रखेंगे और उम्मीद करेंगे और ईश्वर से प्रार्थना है कि आज जो 3 अप्रैल सुप्रीम कोर्ट सुनवाई लगी है वहां से चयनितों के स्कूल आवंटन का डायरेक्शन मिले। हमारे चयनित भाई बहन जो 2 महीने से बहुत ही लंबा संघर्ष कर रहे हैं, आर्थिक, सामाजिक और मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं, उनसे मुक्ति मिले और उनको स्कूल आवंटित कर दिया जाए और वो सभी चयनित भाई बहन स्कूल में अध्यापक के रूप में पहुंचकर अपने अध्यापन कार्य में लग जाएं। उम्मीद करेंगे कि न्यू सेशन उनके लिए बहुत बेहतर हो, क्योंकि न्यू सेशन में ही आप सभी के स्कूल आवंटन की उम्मीद की जा सकती है। ओल्ड सेशन तो अब समाप्त ही हो चुका है। तो सारी चीजें 3 अप्रैल सुप्रीम कोर्ट सुनवाई पर डिपेंड है और वहां के लिए क्या तैयारी विभाग और सरकार करके जाता है डायरेक्शन लेने के लिए, ये चीजें 3 तारीख को ही क्लियर हो पाएंगी। कुल मिलाकर के प्रयास सफल रहा आज की मुलाकात का। अब बात कर लेते हैं 69,000 शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई आज की बड़ी अपडेट के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, 69,000 शिक्षक भर्ती में चयनित बीएड अभ्यर्थियों को बाहर करने को लेकर के लगातार बीटीसी अभ्यर्थियों की तरफ से याचिकाएं फाइल की गई थी। आज आप सभी को बता दें, हाईकोर्ट में चयनित बीएड अभ्यर्थियों को बाहर करने वाली बीटीसी की कई याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए एक महत्वपूर्ण फैसला दिया गया, जिसमें चयनित बीएड अभ्यर्थियों को कहीं ना कहीं बड़ी राहत प्रदान की गई है। और जो भी बीटीसी की तरफ से याचिकाएं फाइल की गई थी, जिसमें प्रमुख याचिका आकाश पटेल वाली थी, जो चयनित बीएड अभ्यर्थियों को बाहर करने की मांग को प्रमुखता से उठा रही थी कोर्ट के अंदर, उन सभी याचिकाओं पर कनेक्टेड रूप से बंच के रूप में हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच की तरफ से आज सुनवाई करते हुए एक महत्वपूर्ण आदेश निर्गत किया गया और सभी बीटीसी अभ्यर्थियों की जो याचिकाएं थी उन्हें डिसमिस्ड कर दिया गया, खारिज कर दिया गया है। तो कुल मिलाकर के 69,000 शिक्षक भर्ती में चयनित बीएड अभ्यर्थियों को हाई कोर्ट से बड़ी जीत मिली है और बीटीसी की वो याचिकाएं आकाश पटेल की साथ साथ जितनी भी टैग या कनेक्टेड याचिकाएं थी सबको हाई कोर्ट की तरफ से खारिज कर दिया गया है, लेकिन उनको लिबर्टी दी गई है कि इस मामले को लेकर के वो सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। हालांकि चीजें सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी आप सभी लोग जानते हैं आर्डर क्लेरिफिकेशन को लेकर के चयनित बीएड अभ्यर्थियों के मामले में सुनवाइयां लगी हुई हैं और 1 अप्रैल आप सभी लोग जानते हैं कि चयनित बीएड अभ्यर्थी जो आदेश से पूर्व के चयनित हैं उनको लेकर के आर्डर क्लेरिफिकेशन पर सुनवाई लगी हुई है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेकिन कुल मिलाकर के हाई कोर्ट का एक बहुत ही अच्छा फैसला और चयनित बीएड अभ्यर्थियों को राहत देते हुए बीटीसी की तरफ से जितनी भी याचिकाएं लगी हुई थी बेंच में सभी को खारिज कर दिया गया है और चयनित बीएड अभ्यर्थियों को बहुत राहत दी गई है कोर्ट की तरफ से। अब देखना यह है क्या आकाश पटेल तथा अन्य जितने भी याचिकाएं खारिज हुई वो सभी सुप्रीम कोर्ट में अपनी लिबर्टी का प्रयोग करते हुए याचिका लेकर के जाएंगे या यहीं से शांत बैठेंगे। जो 1 अप्रैल Devesh Sharma versus Union of India के नाम से आर्डर क्लेरिफिकेशन के रूप में चयनित बीएड अभ्यर्थियों को लेकर के सुनवाई लगी हुई है, उस पर जो आदेश आएगा उसके तहत जो कार्रवाई हो सुनिश्चित होगी।
उससे संतुष्ट होकर के बैठेंगे। ये चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेकिन हाई कोर्ट से बीटीसी अभ्यर्थियों को बड़ा झटका लगा है और चयनित बीएड अभ्यर्थियों को राहत मिल चुकी है। ये बड़ी अपडेट आज की थी। 69,000 शिक्षक भर्ती में शामिल सभी बीएड अभ्यर्थी एक बार फिर से अपनी नौकरी को लेकर के आश्वस्त हो चुके हैं और उनकी कहीं ना कहीं एक याचिका जो थी, जो टेंशन दे रही थी, वो समाप्त हो चुकी है हाईकोर्ट के आदेश के द्वारा। कुल मिलाकर के सुनवाई का फाइनल आदेश जो आएगा उसको विस्तार पूर्वक डिस्कस करेंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।